गार्निंग बोई चैनल को सब्सक्राइब करें और दवाएं बेल का आइकन ताकि आप आसके हमारी वीडियो सबसे पहले मैं आपका गार्निंग बोई आपका वैलकम करता हूँ अपने यूटूब चैनल पर उमीद करता हूँ आप लोग अच्छे होंगे और अपने अच्छे कामों में खुब अच्छे से बीजी होंगे तो दोस्तो आज हम नर्सरी की एक ऐसी ट्रिक के बारे में बात करने जा रहे हैं कि जो आपने अक्सर देखा होगा कि नर्सरी या फार्म हाउस पे हमको प्लांट कुब हरे-बरे और फूलों से लदे हुए मिलते हैं पर ऐसी क्या बात रहती है जो हम घर लाते हैं तो वह ऐसे नहीं चलते हैं वह यह है कि वह जब भी कोई उसमें खाड डॉलते है या फर्टिलाइजर जिसे कहें वह ढालते है तो फुली डी-कंपोस्ट डालते हैं पर हम जब वहा से प्लांट ले कर आते हैं तो हम ऐसा कुछ नहीं करते हैं उसका कारण यही है कि हम जब नरसरी पर जाते हैं तो весь प्लांट हमfal ले लेते हैं फिर उसे पूंचे इसमें क्या चीढवां लूज लें तो यह जो भड़ खाधे लिए लुब्द द lequel और आते हैं या फिर हमें बर्मी कम पॉस्ट या फिर नीम खली or हम सर्षो की खली ले आते हैं मार्केट से तो ये सब चीज में ले आते हैं और यह siamoilip प्लांट में देते रहते रहते हैं जिसमें से कुछ तो जो से कॉट मिलता है तो वो तो fully decomposed कभी होता है कभी नहीं भी होता है तो जब हम उसे घर लेकर आते हैं उसको ले नहीं पाता है तो नर्सरी वाले उसको decomposed करने के लिए एक ऐसा चीज यूज करते हैं जो मैं आज आपको बताने जा रहा हूँ तो दोस्तो उस product का नाम है base decomposer ये base decomposer राष्टिक जेविक खेती केंद्र ने बनाया है तो ये product एक ऐसा है कि आगर आप किसी भी चीज में चोड़ हमें decompose करनी चाहे वो किचन से निकला हुआ base material हो या फिर गोबर हो या कोई भी product हो कचरा हो जिसको हम decompose करना चाहते हैं उसको ये 30 दिन के अंदर decompose कर सकता है तो ये product आपको कहां से मिलेगा आप भी लेना चाहेंगे तो जब भी आप ये product मगाएं तो online ना मगाएं कि online का कोई guarantee नहीं है कि ये product आपको 100% सही मिले तो मैं ये product खरीद के लाया हूँ उद्यो नगर से तो मैं उसका जो address है वो आपको इस video के last में दे दूँगा तो आप भी वहां से ले सकते है product इस product को मैंने यूज किया जो मेरे को result मिले है वो 100% result मिले है मैं पहले गोबर खात और बर्मी compost और market से नीम खली सरसों खली ले आके ऐसी direct अपने पोदों में डाल देता था तो वो चीछ decomposed होने में time लग जाती थी और तब तक उसमें heatness भी होती है और जब तक हमारा plant के कभी leaves गिर जाते थे कभी flowers आते थे तो उनके कली गिर जाती थी या flowers अच्छे जो खिलने चाहिए वो नहीं मिल पाते थे पत्तियां सुकुड जाती थी ऐसी परेशानी अक्सर हमें देखने को मिलती है तो उस चीज को यूज करने के बाद हमारी ये सारी problem खतम हो जाएंगी तो दोस्तों आगे वीडियो देखते रहें मैं आपको प्र अगे लास्ट में वीडियो में मैंने उस जगे का एड्रेस भी दे रखा एक बार और बता दू मैट्रो स्टेशन उद्यो उद्यो नगर मैट्रो स्टेशन है आप वहां उतरेंगे तो पीलर नंबर 310 के सामने टाटा मोटर का एक सोरूम आपको मिलेगा उसके बगल में इन अ करने की विधि मैंने वीडियो आगे डाल रखी है तो आप जरूरु से देखिएगा तो चलिए हम देखते हैं के हमारा अगे की देखता है चलिए आगे की वीडियो देखते हैं तो दोस्तों यह है आपका देखिए प्रोडेक्ट है ये देखिए ये मैं उसी जगे से लेकर आया हूँ उद्यो नगर और इसमें पांच बोतल मेर को मिली है जिनका 20 रुपे रेट के इसाब से 100 रुपीस मैंने दिये है और ये ये उसी जगे का एड्रेस पूरा लिखा हुआ है एड्रेस मैं आ प्रोडेक्ट ये देखिए हो चेमानिये के आपकी सारी प्रोब्लम खतम कर देगा ये नर्सरी वाले फाम्रावस से मैंने पता किया है वो जल्दी ये बातें बताते नहीं है किसी को तो मेरा घर है जो नरसरी के बगली में है इसलिए मैंने उनसे ये बात पता की है तो ये है हमारे पुर्डेक्ट और मैं किनी दो लोगों को दो बोतल देना चाहता हूं उसके लिए आपको हमारी वीडियो लाइक करनी होगी और सेर करें और चैनल को सस्क्राइब जरूर करें तो ये द दो लोगों को मैं बोटल दूँगा आप लोगों को दो बोतले दूँगा तो जल्दी से जाए वीडियो लाइक कीजिए और कमेंट भी जरूर करें तो ये देखे उट जगे का एड्रेस पूरा दिया हुआ है और इसको तीन साल तक आप रख सकते हैं तीन साल तक ये इस इनकी वीडियो शारी डालूँगा कि कैसे इसे बनाना है ठीक है तो दोस्तों आप चैनल को सस्क्राइब कर लीजिए हैं हो दोस्तों आपकी सारी प्रोब्लम जितनी भी आपकी प्रोब्लम में सारी खतम करेगा ये आपके प्लांट हरे भरे फूलों से लडे हुए रहेंगे जिनको मैं ये दो बोतले दे दूँगा और तीन बोतल में अपने लिए रख लूँगा तो दोस्तों जल्दी हम आपको नेश्ट वीडियो में मिलेंगे तब तक के लिए अपना ख्याल रखें और हमारे चैनल को सेर जरूर करें तो ये